अस्सलाम वालेकुम मैं Tajamul sir इस वीडियो में हम टेस्ट ऑफ divisibility को कंटिन्यू करेंगे। चलिए अब हम आएँगे डिजिट फाइव पे। वो कौन से नंबर्स हैं जिन्हें हम फाइव से एग्जैक्टली डिवाइड कर सकते हैं? ये कह रहा है कि अगर आपके पास कोई नंबर है, अगर उस नंबर का यूनिट्स प्लेस डिजिट ज़ीरो या फाइव होगा then उस नंबर को हम फाइव से डिवाइड कर सकते हैं। चलिए एग्जाम्पल्स की ओर। यहाँ पे जो मैंने पहली एग्जाम्पल ली है वो है 250 की। इसका जो यूनिट्स प्लेस डिजिट है वो क्या है? ज़ीरो। सो हम इस नंबर को फाइव से डिवाइड कर सकते हैं। दूसरे एग्जाम्पल जो मैंने ली है 155 की, इसका जो यूनिट्स प्लेस डिजिट है वो क्या है? फाइव। इसका मतलब ये है कि इस नंबर को भी हम फाइव से डिवाइड कर सकते हैं। क्यों? क्योंकि हमने अभी रूल में पढ़ा कोई भी नंबर जिसका यूनिट्स प्लेस डिजिट अगर ज़ीरो या फाइव होगा then उस नंबर को हम फाइव से डिवाइड कर सकते हैं। ये है फाइव के रूल्स। अब हम आएँगे डिजिट सिक्स पे, ठीक है। A number is divisible by six if the number is even. सबसे पहली बात, एक नंबर को हम छः से डिवाइड कर सकते हैं कब? अगर वो नंबर पहले क्या होना चाहिए? इवन होना चाहिए। और sum of its digits is divisible by three. और जब आप उस नंबर के डिजिट्स को आपस में ऐड करोगे ना, सम करोगे, जो रिज़ल्ट आएगा उस रिज़ल्ट को थ्री से डिवाइड होना चाहिए, तभी उस नंबर को सिक्स से डिवाइड हो सकता है। अब मैं आपको एग्जाम्पल से ये चीज़ समझाऊंगा। मेरे पास जो एग्जाम्पल है वो है टू फाइव ज़ीरो टू की, ठीक है, ट्वेंटी फाइव हंड्रेड टू और two thousand five hundred two. सबसे पहली बात, नंबर क्या होना चाहिए? इवन। ये एक इवन नंबर है क्योंकि यूनिट्स प्लेस डिजिट क्या है? टू। सो ये एक इवन नंबर है। दूसरी बात, sum of its digits is divisible by three. अब कीजिए इस इस नंबर के जो डिजिट्स हैं उनका सम कीजिए, two plus five plus zero plus two. Two और फाइव कितना होता है? Seven plus zero plus two, ये कितना आ रहा है? सात और दो कितना होता है? नाइन। क्या नाइन को हम थ्री से डिवाइड कर सकते हैं? हाँ कर सकते हैं। Three ones are three threes are. इसका मतलब ये है कि टू फाइव ज़ीरो टू को हम सिक्स से डिवाइड कर सकते हैं। सिक्स।